नमस्कार दोस्तों, Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। शिक्षक भर्ती के अंतर्गत Supertet का जैसे कि चैप्टर वाइज हम आपको प्रश्न करा रहे हैं, तो इससे पहले हमने चैप्टर नंबर नाइन जो है वो देखा था, जो कि आपको साइड में आई बटन में वीडियो मिल जाएगा। आज हम देखेंगे चैप्टर नंबर दस, जो कि आपका धातु तथा अधातु, और इसमें कुल चालीस प्रश्न है, जिसको हम दो पार्ट में देखेंगे, क्योंकि वीडियो ज़्यादा लेंदी ना हो, क्योंकि उसका एक्सप्लेनेशन भी हम साथ में जानते चलेंगे, इसलिए हम पार्ट वन और पार्ट टू करके बीस बीस प्रश्न देखेंगे। तो आज के इस वीडियो में हम कुल बीस प्रश्न जो है वो देखेंगे। चैप्टर शुरू करने से पहले थोड़ा सा एक इंपॉर्टेंट पॉइंट की बात कर लेते हैं, जहां से प्रश्न बार-बार पूछा जाता है, वो है मिश्र धातु से रिलेटेड। तो मिश्र धातु होती क्या है? तो दो या दो से अधिक जो धातु होते हैं उनके समांगी मिश्रण को मिश्र धातु हम कहते हैं। प्रश्न क्या पूछा जाता है? प्रश्न ये पूछा जाता है कि जैसे कि यहाँ पर आप पीतल देख पा रहे हैं, तो पीतल जो है वो किससे किससे मिलकर जो है वो बना होता है? तो कॉपर और जिंक जो है इसका जो है वो मिश्रण होता है, जिसमें कॉपर अस्सी परसेंट और जिंक जो है वो बीस परसेंट होता है। यूज इसका बर्तन तथा तार बनाने में, मशीनों में, कारतूसों में, इन सभी जगह जो है वो होता है। कांसा की बात करें तो कांसा जो है वो कॉपर और टिन से जो है वो मिलकर बना है या उसका मिश्रण है, और उपयोग बर्तन और मूर्तियां बनाने में होता है। जर्मन सिल्वर की बात करें तो कॉपर, जिंक और निकल का मिश्रण है। जेवर, बर्तन और मूर्तियां बनाने में इसका यूज जो है वो होता है। टाका की बात करें तो लेड और टिन जो है इसका मिश्रण है और इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों में यूज होता है। और स्टेनलेस स्टील की बात करें जिसमें आयरन, क्रोमियम, निकल, कार्बन ये सभी जो है वो मिश्रण होता है और यूज़ इसका बर्तन, मूर्तियां, साइकिल के पुर्जे तथा शल्य चिकित्सा के औजार बनाने में होता है। तो सबसे ज़्यादा जो प्रश्न उठता है वो इसके संगठन यानी कि किससे किससे मिलकर बना है, इस टाइप से पूछा जाता है, तो इनको याद रखिएगा। चलिए शुरू करते हैं अपने प्रश्न नंबर एक से। तो पहला प्रश्न आपका कह रहा है कि सफ़ेद बॉक्साइट अयस्क जिसमें आयरन ऑक्साइड अशुद्धता के रूप में जो है वो ना हो, उसकी शोधन प्रक्रिया कहलाती है। तो चार ऑप्शन दे रखे हैं, आपको बताना है इन चारों में से कौन सा जो है वो सही होगा, ऑप्शन ए, बी, सी या डी। बात कर लेते हैं उत्तर की, तो सही हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, यानी कि सरपेक प्रक्रिया जो है वो कहलाती है। और ये जो बॉक्साइट है ये जो है वो एल्यूमिनियम का जो है वो अयस्क होता है, तो आपका यहाँ पर सरपेक प्रक्रिया जो है वो सही हो जाएगा, सबसे उपयुक्त शोधन की विधि। अगला प्रश्न दो कह रहा है कि निम्न में से कौन सा न्यूनतम अभिक्रियाशील है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, आपको बताना है इन चारों में से कौन सा सही होगा। इसके अलावा इन्हीं का सीरियल क्रम भी जो है वो पूछ लिया जाता है कि धात्विक लक्षण बढ़ने के क्रम में आपको अरेंज जो है वो करना होता है, तो उस पर आधारित भी हम आपको बताएंगे। सबसे पहले बात करें उत्तर की, तो आपका ऑप्शन नंबर डी गोल्ड जो है वो सही हो जाएगा। किसी भी वर्ग में यानी कि जो आवर्त सारणी होती है उसमें ऊपर से नीचे जाने पर जो धात्विक लक्षण होते हैं वो बढ़ते जाते हैं और जो अधात्विक लक्षण होते हैं वो घटते जाते हैं। तो धात्विक लक्षण बढ़ने के साथ ही जो अभिक्रियाशील होती है या अभिक्रियाशीलता होती है वो घटती जाती है। अब आपने ये समझ लिया। अब इनकी स्थिति आपको पता होनी चाहिए कि आवर्त सारणी में है कहाँ, उसके आधार पर आप बता सकते हैं कि वर्ग में ऊपर से नीचे जाने पर इनका जो क्रम है वो जो है वो क्या होगा। तो मैंने स्टार्टिंग में बताया था कि इनको अरेंज करने को भी जो है वो आ सकता है अभिक्रियाशीलता के आधार पर। तो सबसे पहले सी यू यानी कि कॉपर आ जाएगा, उसके बाद आएगा आपका ए जी यानी कि सिल्वर, उसके बाद आपका आएगा गोल्ड यानी कि ए यू, और लास्ट में आपका आएगा आयरन यानी कि एफ ई। इस प्रकार से आप इसको जो है वो क्रम से भी जो है वो लगा सकते हैं। देखते हैं चलिए अगले प्रश्न तीन की तरफ कि कैलेमाइन जो है वो किस धातु का अयस्क जो है वो है। तो चार ऑप्शन है, आपको बताना है कौन सा जो है वो सही होगा। बात करें उत्तर की तो आपका ऑप्शन नंबर सी जिंक जो है वो सही हो जाएगा। कैलेमाइन जो है वो जिंक धातु जो है इसका जो है वो अयस्क होता है। इसके अन्य अयस्कों में जो प्रमुख ज़्यादा है वो है जिंक ब्लैंड। जिंक ब्लैंड जो है इसी का अयस्क है और जिंकाइड भी जो है इसी का यानी कि जिंक का ही जो है वो अयस्क होता है। अगला प्रश्न चौथा देखते हैं कि निम्नलिखित में से तीन धातुओं के ऐसे समूह को चुनिए जो मुक्त अवस्था में पाई जाती है। तो चार ऑप्शन दे रखे हैं, आपको बताना है कौन सा जो है वो सही होगा। बात कर लेते हैं उत्तर की, तो सही हो जाएगा आपका option number B silver, gold और प्लेटिनम जो है ये मुक्त अवस्था में पाई जाती हैं। अगला प्रश्न पाँच कह रहा है कि अधातु ऑक्साइड जो है, चार ऑप्शन दे रखे हैं, प्रकृति में क्षारीय होते हैं, उभयधर्मी होते हैं, लाल लिटमस पत्र को नीला कर देते हैं या प्रकृति में अम्लीय होते हैं। तो चारों में से कौन सा सही होगा? सही होगा आपका ऑप्शन नंबर डी कि अधातु जो है अम्लीय ऑक्साइड जो है वो बनाती हैं, इसलिए जो अधातु है वो ऑक्साइड प्रकृति में जो है वो अम्लीय होते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं छठा कि पीतल जो है वो किससे बना होता है। तो यही मैंने स्टार्टिंग में आपको बताया था, यहीं से प्रश्न मैंने आपको बताया, पूछे भी जाते हैं। तो चार ऑप्शन दे रखे हैं, आपको बताना है इन चारों में से कौन सा जो है वो सही होगा। इसके अलावा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक भी अवश्य कर दीजिएगा। बात करते हैं चलिए उत्तर की, तो आपका ऑप्शन ए जिंक और कॉपर जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं सातवां की जो कांसा है वो एक मिश्र धातु है, तो कांसा किससे मिलकर बना होता है ये जो है यहाँ पर बताना है। तो चार ऑप्शन है, आपको बताना है कौन सा सही होगा। बात करते हैं उत्तर की, तो सही होगा आपका ऑप्शन नंबर बी कॉपर तथा टिन जो है इसका एक मिश्र धातु होता है कांसा। कॉपर यानी कि सी you, tin यानी कि एस एन। अगला प्रश्न आठ कह रहा है कि कौन सी मिश्र धातु संभव नहीं है। तो चार ऑप्शन है, आपको बताना है कौन सा जो है वो सही होगा, ऑप्शन ए बी सी या डी। बात करें उत्तर की तो आपका ऑप्शन नंबर बी पीबी और जेडन ये जो है वो मिश्र धातु संभव नहीं है, क्योंकि इनकी जो संरचना होती है उसमें बहुत अंतर होता है और दोनों में ही जो धनात्मक प्रवृत्ति है उसकी प्रवृत्ति जो है वो पाई जाती है, इसीलिए ये मिश्र धातु जो है वो संभव नहीं है। अगला है प्रश्न नवा कि धातुओं की वेल्डिंग के लिए निम्न में से किन गैसों के मिश्रण का उपयोग किया जाता है।
तो चार ऑप्शन है, आपको बताना है कौन सा जो है वो सही होगा। बात करें उत्तर की तो सही होगा आपका ऑप्शन नंबर डी, ऑक्सीजन तथा एसिटिलीन जो गैस हैं उनके मिश्रण का प्रयोग किया जाता है गैस वेल्डिंग में। तो धातुओं की वेल्डिंग के लिए ऑक्सीजन और एसिटिलीन गैस ध्यान रखिएगा, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न दस कह रहा है कि टंगस्टन तत्व का संकेताक्षर जो है वो इनमें से कौन सा होता है? तो चार ऑप्शन दे रखे हैं, आपको बताना है कौन सा जो है वो सही होगा। चलिए बात करते हैं उत्तर की, तो आपका ऑप्शन नंबर ए डब्लू जो है वो सही हो जाएगा। टंगस्टन तत्व का संकेताक्षर क्या होता है? डब्लू। टी ई जो आप देख पा रहे हैं इसका जो है होता है टेल्यूरियम। मैं यहाँ पर लिख भी देता हूँ, टेल आदि ला यू फिर रा और यम, इस टाइप से जो है वो टेल्यूरियम जो है वो लिखा जाएगा। इसके अलावा जो टी आई देख पा रहे हैं ये होता है आपका टील्टियम, वो भी मैं यहाँ पर लिख देता हूँ टी एल टी एम, ये जो है आपका टी आई होता है। और जो टी एम देख पा रहे हैं ये होता है थूलियम, था छोटे ऊ की मात्रा और लियम, तो ये जो है वो सभी जो है वो संकेताक्षर हो जाएंगे। चलिए बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न ग्यारह की तरफ कि निम्नलिखित में से सबसे अधिक ऋण विद्युतीय तत्व कौन सा है? तो चार ऑप्शन है, आपको बताना है कौन सा जो है वो सही होगा। बात करते हैं चलिए उत्तर की कौन सा सही होगा। सही हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, फ्लोरीन जो है सबसे अधिक ऋण विद्युतीय तत्व होता है और एफ संकेताक्षर से इसे प्रदर्शित करते हैं। इसकी जो विद्युत ऋणात्मकता होती है वो चार दशमलव जीरो जीरो जो है वो होती है। अगला प्रश्न कह रहा है बारह की नाइट्रिक अम्ल किस धातु पर जो है वो बेअसर होता है? तो चार ऑप्शन है, कौन सा सही होगा। बात करें उत्तर की तो आपका ऑप्शन नंबर सी सोना जो है वो सही हो जाएगा। नाइट्रिक अम्ल का सूत्र क्या होता है? एच एन ओ थ्री। सोना का क्या होता है? तो ए यू. तो ए यू यानी कि सोना पर जो है वो बेअसर होता है। इसके अलावा जो आप अन्य ऑप्शन देख पा रहे हैं, निकिल, चांदी यानी कि ए जी, निकिल मतलब एन आई और तांबा मतलब जो है वो सी यू यानी कि कॉपर। तो ये तीनों ही जो आप देख पा रहे हैं और इसके अलावा एक और ऑप्शन जेड एन यानी कि जिंक, इन सभी धातुओं से जो है वो क्रिया जो है वो करता है। कौन? नाइट्रिक अम्ल। तो नाइट्रिक अम्ल निकिल, चांदी, तांबा और जिंक आदि जो धातु हैं उनसे जो है वो क्रिया करता है, परंतु सोना जो है इस पर बेअसर होता है। अगला प्रश्न तेरह कह रहा है कि कार्बन का वह अपररूप जो विद्युत व ऊष्मा का सुचालक है तथा उत्तम ल्यूब्रिकेंट का कार्य करता है, चारकोल, ग्रेफाइट, हीरा या लैंप ब्लैक। तो चार ऑप्शन है, आपको बताना है कौन सा सही होगा। बात कर लेते हैं उत्तर की, तो सही होगा आपका ऑप्शन नंबर बी यानी कि ग्रेफाइट जो है वो सही हो जाएगा। कार्बन के दो प्रमुख अपररूप होते हैं, एक होता है आपका हीरा और एक होता है ग्रेफाइट। जो ग्रेफाइट होता है इसमें मुक्त इलेक्ट्रॉन होते हैं और इसी कारण जो ग्रेफाइट है वो ऊष्मा और जो विद्युत है उसका सुचालक होता है। और ग्रेफाइट का यूज़ की बात करें तो शुष्क सेलों में और विद्युत अपघटन क्रियाओं में जो है वो इलेक्ट्रोड के रूप में जो है यूज़ किया जाता है। और इसके चूर्ण का उपयोग मशीनों में शुष्क स्नेहक यानी कि ल्यूब्रिकेंट जो है इसके रूप में भी यूज़ जो है वो होता है। तो आपका ऑप्शन बी जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न चौदह कह रहा है कि कौन सी धातु ठंडे पानी से प्रतिक्रिया नहीं करता है लेकिन गर्म करने पर वाष्प से प्रतिक्रिया करता है। चार ऑप्शन है, कौन सा सही होगा? बात कर लेते हैं उत्तर की, तो एल्यूमिनियम जो है वो सही हो जाएगा। ये आ से नहीं ए से जो है वो स्टार्ट होता है, एल्यूमिनियम जो है वो सही हो जाएगा, जो कि धातु ठंडे पानी से प्रतिक्रिया नहीं करता है। क्यों? क्योंकि जो उसकी सतह होती है उस पर एल्यूमिनियम ऑक्साइड की पतली सी परत जो है वो जम जाती है, लेकिन जब गर्म करते हैं तब जो है ये वाष्प से प्रतिक्रिया जो है वो करता है। अगला प्रश्न पंद्रह है कि किस तत्व की परमाणु संख्या जो है वो इकतीस है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, कौन सा जो है वो सही होगा। बात करें उत्तर की तो आपका ऑप्शन नंबर सी गैलियम यानी कि जीए जो है इसकी परमाणु संख्या जो है वो इकतीस जो है वो होती है। अगला प्रश्न सोलह है कि निम्नलिखित किसमें कार्बन नहीं होता है। आपको बताना इन चारों में से किसमें नहीं होता। तो अभी मैंने कार्बन के दो प्रमुख अपर रूप बताए थे, कौन कौन से? एक हीरा बताया था, एक ग्रेफाइट बताया था। हीरा मतलब डायमंड, ग्रेफाइट यहाँ पर दे रखा है दो, तो ये दोनों ऑप्शन तो बिल्कुल नहीं होंगे। तो क्या कोयले में कार्बन होता है कि नहीं होता? यदि आपने ये चेक कर लिया तो आपको उत्तर मिल जाएगा। चलिए बात कर लेते हैं उत्तर की, तो आपका ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं होगा। इसमें पूछा था किसमें कार्बन नहीं होता है, तो इन तीनों में ही कार्बन होता है, इसलिए इनमें से कोई नहीं आपका जो है वो सही होगा। अगला प्रश्न सत्रह है कि मैग्नेटाइट है, तो चार ऑप्शन दे रखे हैं, आपको बताना है इन चारों में से कौन सा जो है वो सही होगा। मैग्नेटाइट का कौन सा सूत्र होता है, और जो मैग्नेटाइट है ये जो है वो लोहे का अयस्क जो है वो होता है। लगभग आपको दो तक सभी के जो मुख्य अयस्क हैं वो अवश्य याद होने चाहिए, प्रश्न काफ़ी बार पूछे जाते हैं। तो बात करें उत्तर की तो आपका option number B F E three O four जो है वो सही हो जाएगा। और लोहे का एक अन्य अयस्क भी होता है जो होता है हेमेटाइट, जिसका सूत्र होता है एफ ई टू ओ थ्री, जो कि आपका ऑप्शन नंबर ए में जो है वो दे रखा है। यहाँ पर आपका ऑप्शन बी जो है वो सही होगा। अगला प्रश्न अठारह देख लेते हैं कि शुष्क सेल में प्रयुक्त जो कैथोड है वो जो है इन चारों में से कौन सा जो है वो सही होगा। ऑप्शन ए, बी, सी या डी। बात करते हैं उत्तर की, तो सही होगा आपका ऑप्शन नंबर डी, यानी कि जस्ता जो है ये शुष्क सेल में जो है वो कैथोड की भांति जो है वो कार्य करता है। इसके अलावा कार्बन जो है वो एनोड का जो है वो कार्य करता है। कैथोड यहाँ पर पूछा गया है, हो सकता हो आपसे जो है वो अगली बार एनोड जो है वो पूछ लिया जाए, तो कार्बन जो है वो एनोड का कार्य जो है वो करता है। अगला प्रश्न उन्नीस देखते हैं कि पृथ्वी की संरचना में रासायनिक लौह तत्व यानी कि आयरन की कितनी मात्रा होती है। चार ऑप्शन है, आपको बताना है कौन सा जो है वो सही होगा, ऑप्शन ए, बी, सी या डी। तो बात करें उत्तर की तो आपका ऑप्शन नंबर डी लगभग 32 से 35 प्रतिशत जो है वो सही हो जाएगा। इसके अलावा ऑक्सीजन तीस दशमलव सत्रह परसेंट, सिलिकॉन जो है पंद्रह दशमलव एक परसेंट, मैग्नीशियम जो है वो तेरह दशमलव नौ परसेंट, सल्फर जो है वो दो दशमलव नौ परसेंट, निकिल जो है वो एक दशमलव आठ परसेंट। इसी प्रकार कैल्शियम, एल्यूमिनियम अन्य तत्व सभी जो है वो पाए जाते हैं जिनके अलग-अलग जो है वो परसेंटेज हैं। इसके अलावा जो भू रसायन शास्त्री हैं एफ डब्ल्यू क्लार्क, तो इनके अनुसार यदि बात करें एफ डब्ल्यू क्लार्क के अनुसार तो पृथ्वी की भूपर्पटी में लगभग सैंतालीस प्रतिशत जो है वो ऑक्सीजन होती है। चलिए बढ़ते हैं अपने प्रश्न की तरफ, क्योंकि हमने टोटल 20 प्रश्न कहे थे, एक प्रश्न हम आपसे भी पूछ रहे हैं और उसके बाद हम 20वां प्रश्न देखेंगे। तो जैसे कि सभी वीडियो में हम आपसे एक ना एक प्रश्न पूछते हैं, इस वीडियो का आपके लिए प्रश्न है कि जल पर तैरने वाली धातु जो है कौन सी है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, आपको बताना है, सोडियम है, कॉपर है, सल्फर है या इनमें से कोई नहीं। तो इन चारों में से कौन सा सही होगा वीडियो के मेन कमेंट में टाइप करके अवश्य बताइएगा। सभी लोग ट्राई अवश्य कीजिए और इसका उत्तर हम अगले वाले पार्ट में जो है, जो इसका सेकंड पार्ट होगा, बाकी बचे जो 20 प्रश्न होंगे उसमें जो है वो देंगे। चलिए बात करते हैं अपने अगले और इस वीडियो के लास्ट प्रश्न की तरफ, और बाकी बचे 20 प्रश्न जो है हम वो पार्ट नंबर 2 में जो है वो देखेंगे, यानी कि नेक्स्ट वीडियो में। प्रश्न आपका क्या है कि जो एप्सम है उसका औद्योगिक नाम क्या है। मैग्नीशियम सल्फेट है, फेरस सल्फेट है, लेड ऑक्साइड है या लेड पैराऑक्साइड है। तो चार ऑप्शन आपको बताना है कौन सा जो है वो सही होगा। चलिए बात कर लेते हैं उत्तर की, तो सही हो जाएगा आपका option number A magnesium sulphate, जिसका सूत्र होता है M G S O four dot seven H two O. ये जो है वो एप्सम यानी कि जो उसका औद्योगिक नाम है मैग्नीशियम सल्फेट, उसका जो है वो सूत्र होता है, इसी को एप्सम भी जो है वो कहते हैं। और हिंदी में इसे हम कहते हैं सेंधा नमक, जो कि व्रत में जो है वो खाया जाता है। आपने नाम अवश्य सुना होगा, सेंधा नमक। तो ये जो है आपका हो जाएगा। और इसका जो प्रयोग है वो स्वास्थ्य और जो सौंदर्य प्रसाधन है उनमें भी जो है वो किया जाता है। तो इसी के साथ हमारे आज के 20 प्रश्न समाप्त होते हैं। इसी चैप्टर के अगले 20 प्रश्न हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तो आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक अवश्य कीजिएगा, नए हैं चैनल पर तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि इसी प्रकार आगे भी आपको प्रश्न जो है वो चैप्टर वाइज मिलते रहें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, thank you for watching.